नमस्ते दोस्तों, मैं सीमा सिंह आज सुनाने जा रही हूँ आपको शिवानी जी की लिखी हुई कहानी तोमार जो दोक्खिन मुख। हिंदी साहित्य जगत में शिवानी जी एक महान शख्सियत हैं। साहित्य प्रेमी उनकी कहानियों और उपन्यासों के दीवाने रहे हैं। तो शुरू करते हैं उनकी कहानी तोमार जो दोक्खिन मुख। गंभीर रात्रि की गहन शून्यता में तमिलनाडु एक्सप्रेस तेजी से वन अरण्यों को चीरती जा रही थी। उस सुदीर्घ यात्रा में अपने डिब्बे का एकांत सहसा मुझे भयावह लगने लगा। एक बार कंडक्टर आकर बड़ी नम्रता से पूछ गया था, मैडम, यदि आपको अकेले में सफ़र करने में आपत्ति हो तो बगल के डिब्बे में ऊपर की एक बर्थ खाली है। नहीं, मैं यहीं ठीक हूँ, कह मैंने उसका विनम्र प्रस्ताव फेर दिया था। अटपटे अनचीन्हे यात्रियों के साहचर्य से मुझे एकांत ही अच्छा लगता है, किंतु अंधेरा होते ही वो एकांत मुझे सहमा गया। बत्ती जलाकर मैंने एक बार पढ़ी पत्रिकाओं को फिर उल्टा पलटा, चिटकनी ठीक से लगी है या नहीं ये देखा। सिरहाने की खिड़की के दोनों शटर चढ़ा लिए, फिर भी न जाने कैसा भय लग रहा था। इससे पूर्व भी कई बार अकेले कूपे में यात्रा कर चुकी थी, किंतु ऐसे अस्तित्व बोध ने कभी नहीं सहमाया। मनी मन मनाती जा रही थी कि किसी सदगृहस्थ का परिवार सहयात्री बन जाए, क्योंकि कंडक्टर कह गया था नागपुर से प्रायः ही भीड़ बढ़ती है। नागपुर में कोई परिवार तो नहीं आया, किंतु एक के बाद एक दो सहयात्रियों ने मेरे सशंकित चित्त को शांत कर दिया। एक महाराष्ट्रीय महिला केवल एक टोकरी और एक बटुआ लेकर ठीक सामने की बर्थ पर आकर बैठ गई तो मेरा चित्त विषण्ण हो गया। मैं समझ गई थी कि उसकी यात्रा निश्चय ही ह्रस्व होगी, शायद तीन चार स्टेशन बाद ही उतर जाएगी, क्योंकि संसार की कोई भी नारी दीर्घ यात्रा बिना सामान के संपन्न कर ही नहीं सकती। मेरा अनुमान ही ठीक ही था। मुझे वर्धा तक कुछ काम था, गांधी साहित्य पर रिसर्च कर रही हूँ। नागपुर बहन के पास आई थी, अब दूसरी बहन के पास जा रही हूँ। चौथा स्टेशन पड़ेगा। मेरी वो प्रगल्भ सहयात्रिणी उस संक्षिप्त अवधि में भी निरंतर मैना सी चहकती अपना पूरा परिचय दे गई थी। उसका नाम अनसुईया पटवर्धन है। विवाह नहीं किया। लड़कियों के किसी कॉलेज की वाइस प्रिंसिपल है। यूनिवर्सिटी में पढ़ाने की महत्वाकांक्षा ने ही उसे पीएचडी के लिए प्रेरित किया है। वृद्धा माँ साथ रहती हैं, इसी से विवाह नहीं किया। उसने लजा कर कहा, मैं विवाह कर लेती तो माँ को कौन देखता। फिर एक भाई भी है, एकदम आवारा। गत सात वर्षों से लगातार हाई स्कूल में फेल हो रहा है। उसके भरोसे माँ को छोड़ नहीं सकती, इसी से कल ही लौट जाऊंगी।
वो यदि नहीं भी बतलाती तब भी मैं जान जाती कि वो कुंवारी है। बत्तीस वर्षों का संचित कौमार्य उसकी प्रत्येक विचित्र गतिविधि में स्पष्ट होकर उभर रहा था। कभी चश्मा खोल आंखों में किसी दवा की बूंदें छोड़ती, कभी सरदर्द की गोली बटुए से निकाल कर मुंह में धर लेती, कभी नाड़ी पकड़ उसी का स्पंदन सुनने लगती और फिर सहसा बटुए से अपने किसी गुरु का विवरण चित्र निकाल ललाट से लगा होठों ही होठों में न जाने कौन सा मंत्र बुदबुदाने लगती। मैंने उससे उसके उन गुरु के चित्र के विषय में कुछ नहीं पूछा। इससे शायद उसे निराशा भी हुई। फिर वो स्वयं ही कहने लगी, पिछले वर्ष काशी में इनके दर्शन हुए, वहीं दीक्षा मंत्र लिया, 225 वर्ष के हैं। मुझसे बोले, बेटी दुखी क्यों है? मैंने कहा, महाराज इस अनित्य संसार और जगत के कष्ट की ज्वाला से दग्ध हूँ। बोले, तुम्हारा कष्ट देख कर ही मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया है। एक शब्द दूंगा, उसे ग्रहण करो। उसके प्रभाव से तुम्हारे समस्त कष्टों की परम निवृत्ति हो जाएगी। उन्होंने मुझे दीक्षा मंत्र दिया और मेरी आंखों के सम्मुख अकस्मात अंतर्निहित हो गए। सुना है ऐसे दिव्य पुरुष महानिशा में भी संचरण करने में समर्थ होते हैं। आहा, कैसा ज्योतिर्मय रूप और भव्य मुखमंडल पर कैसी अपार करुणा। भावावेश में अनसुईया पटवर्धन दोनों आंखें बंद कर झूमी रही थी कि द्वार पर दस्तक हुई। चित्र को बटुए में डाल वो किसी षोडशी की सी फुर्ती से उछली और चट द्वार खोल फिर अपनी बर्थ पर बैठ गई। द्वार पर एक भुजंग सा काला व्यक्ति खड़ा हो गया, पीछे पीछे कंडक्टर था। क्षमा कीजिएगा, आपको यदि आपत्ति ना हो तो मैं क्या ऊपर की बर्थ लेने की धृष्टता कर सकता हूँ? ये लेडीज़ कूपे हैं, इसमें आप कैसे आ सकते हैं? मेरा स्वर शायद आवश्यकता से कुछ अधिक ही रूखा उठा था। इस बार उस यात्री की कैफियत देने उसके पीछे खड़ा बौना कंडक्टर आगे बढ़ाया। I know I know madam, पर कहीं भी कोई बर्थ खाली नहीं है और ये बेचारे बीमार हैं, मृत्युशैया पर पड़ी बहन को देखने जा रहे हैं। हैं हैं हैं, यदि आप लोग दया करें तो शायद बहन का मुंह देख लें। खीसे निपोड़ता वो ऐसे विनम्र होकर दोहरा हो गया जैसे वो स्वयं अपनी पैरवी कर रहा हो। मैं समझ गई कि उसकी मुट्ठी पर्याप्त मात्रा में गर्म की गई है। आप किसी अन्य महिला को हमारे डिब्बे में भेज दें, उनकी बर्थ इन्हें क्यों नहीं दे देते? मैंने भुनभुना कर कहा। जानता हूँ मैडम, जानता हूँ, वही किया था, पर सब अपने परिवार के साथ हैं, लंबी यात्रा में सब एक साथ रहना चाहते हैं। कोई बात नहीं, आ जाइए ब्रदर, कम इन। अनसुईया पटवर्धन ने स्नेह विगलित स्वर में उस अनजान यात्री को अपना अविवेकी आमंत्रण दिया तो मेरे जी में आया तत्क्षण उसे चीर कर धर दूँ। उसका भला क्या बिगड़ेगा? चौथे स्टेशन पर पल्ला झाड़ कर चल देगी। मुझे ही तो उस भयावह व्यक्तित्व का सानिध्य रात भर सहना पड़ेगा।
शायद मेरे हृदय की भुनभुनाहट मेरे चेहरे पर स्पष्ट होकर उभर आई थी। अनुसुईया पटवर्धन मेरे दोनों हाथ पकड़कर हंसकर कहने लगी, नाराज हो गई बहन, बर्थ देने न देने वाले हम तुम नहीं हैं, प्रयोज्य करता हैं स्वयं परमात्मा। त्वचा ऋषिकेश हरि स्थितेन यथा नियुक्तोस्मि तथा करोमि। वास्तविक प्रेरक वही है, मैं या तुम नहीं, समत्व ही योग है। बेचारा यदि एक बर्थ पाकर अपनी बहन का अंतिम दर्शन कर लेता है तो हमें कैसी आपत्ति। Thank you, thank you madam. वो व्यक्ति कृतज्ञता से दोहरा होता बर्थ के ही एक कोने पर बैठ गया। अब तक मैंने उसका चेहरा ठीक से नहीं देखा था। सहसा मुझे झटका लगा। कैसा पहचाना पहचाना सा चेहरा लग रहा था। मैं द्रुत गति से अचल स्मृति की अतल गहराई से पूर्व परिचित चेहरे खींच खींच कर उसे मिलाने लगी, किंतु स्मृति मेरी प्राणांतक चेष्टा के बावजूद अचल बनी जा रही थी। जी में आ रहा था पूछूं, कौन हो तुम, कहाँ परिचय हुआ है पहले? भयावह रूप से काला चेहरा, सफ़ेद सफ़ेद दांतों की खिसियाई सी हंसी और धृष्ट आंखों की तीखी मुखर दृष्टि जो बार बार मेरे चेहरे पर निबद्ध हो रही थी। तब क्या वो भी मुझे पहचानने की चेष्टा कर रहा था? पहचान कर भी ना पहचान पाने की अकुलाहट मुझे और भी सहमा रही थी। अच्छा, तो आप भी मद्रास जा रहे हैं? अनसुईया पटवर्धन उस यात्री से ऐसी अंतरंगता से बतियाती चली जा रही थी जैसे वो उसका कोई बहुत दिनों के बाद मिला आत्मीय हो। चलिए इनका साथ हो जाएगा, नहीं तो बेचारी अकेली ही जाती, मैं तो बीच ही में उतर जाऊंगी। ओ, तो आप भी मद्रास ही जा रही हैं? उसने हंसकर पूछा और एक क्षण के उस गतिहीन शब्दहीन दृष्टि विनिमय ने मेरे संदिग्ध चित्त को सचेत कर दिया। कैसी मूर्ख थी वो अनसुईया पटवर्धन। ये कहने की क्या आवश्यकता थी कि वो बीच में ही उतर जाएगी और मैं मद्रास जाऊंगी। फिर मद्रास तक की यात्रा के लिए इस विचित्र यात्री ने एक सामान्य सा थैला भी तो नहीं लिया था। एक क्षण को दो दिन पूर्व पढ़ी गई अखबारी कतरन की स्मृति मुझे भयत्रस्त कर गई। फर्स्ट क्लास के डिब्बे में लेडी डॉक्टर की निर्मम हत्या, हत्यारा फरार। अनसुईया का अनर्गल प्रलाप बड़ी देर तक चालू रहा। वो यात्री किसी लंगूर की लपक से लपकता कब का अपनी बर्थ पर चढ़कर सो गया था। जैसे जैसे अनसुईया का गंतव्य स्टेशन निकट आ रहा था, मेरा शंकालु चित्त काल्पनिक दुर्घटनाओं का जाल बुनता सहमा जा रहा था। फिर मैं उसी उलझन में अपना भावी निश्चय ले चुकी थी। अनसुईया के उतरते ही मैं स्वयं गार्ड से जाकर कह दूंगी कि या तो मेरे डिब्बे में किसी महिला यात्री को भेजने की व्यवस्था करें या इस समाज विहीन रहस्य पुरुष यात्री को अन्यत्र भेजें। कोई भी महिला यात्री अकेले डिब्बे में पुरुष यात्री की उपस्थिति पर आपत्ति प्रकट कर उसका स्थानांतरण करा सकती है ये रेल नियम मैं जानती थी। फिर मेरा पक्ष तो और भी सबल था। लेडीज़ कूपे में वो आ कैसे गया? किंतु अनसुया पटवर्धन मुझसे भावभीनी विदा लेकर उतरी तो वो धृष्ट व्यक्ति स्वयं ही छिपकली सा नीचे की बर्थ पर सरक आया। मैं उठकर बाहर जाने के लिए चप्पल पहन रही थी और जैसा कि प्रायः होता है, ठीक ऐसे अवसरों पर चप्पलों का जोड़ा विधुर बना दूसरी चप्पल ढूँढने भारी भरकम बक्सों के पीछे भागने लगता है। मुझे भी अपनी एक चप्पल नहीं मिल पा रही थी। ये रही मैडम, वो मेरी एक चप्पल हाथ में लिए अपनी वही खिसियाई हँसी हंस रहा था। मैं चौंक कर मुड़ी। शायद सरक कर मेरी सीट के नीचे आ गई थी। फिर एक लंबी सांस खींचकर वो किसी दार्शनिक की भंगिमा में बड़े गंभीर स्वर में कहने लगा, समय ही बलिहारी, कभी ऐसे ही तुमने मुझे चप्पल दिखाकर थर-थर कपा दिया था। मेरा कलेजा भय से हिम हो गया था। कौन था ये? कौन? शायद तुमने पहचाना? क्यों, अभी याद नहीं आया? ये दांत देखो, अब शायद पहचान लोगी। आज से पैंतीस वर्ष पूर्व तुम्हारे भाई के उस घातक मुक्के ने इसको स्मृति चिन्ह बनाकर छोड़ दिया था। भद्दा लगता था, इसी से विशालाक्षी ने एक दिन जिद कर ये सोने की कैप लगवा दी। अब याद आया? हे भगवान, तब क्या ये अभागा आज पैंतीस वर्ष बाद मेरे भाई के मुक्के का प्रतिशोध लेने मुझे ढूंढता यहाँ आया था? पहचान लिया था। कैसी मूर्खा थी मैं जो अब तक नहीं पहचान सकी। उसे भला भूल सकती थी? उस दानों की विचित्र गतिविधि जिसने कभी मेरा जीना दूभर कर दिया था, जिसके लिखे सत्रह सत्रह पृष्ठों के सुदीर्घ प्रेम पत्र आदिवासी शत्रुओं के विषबुझे तीरों की भांति हॉस्टल छोड़ने पर भी मेरा पीछा करते रहे थे, जिसको देखते मेरा सर्वांग घृणा और भय से सिहर उठता था, जिसकी धृष्ट हँसी मेरे भाई के सशक्त मुक्के से भी म्लान नहीं हो पाई थी, जो निरंतर छाया की भांति मेरा पीछा करता, मेरा छायाग्रास निकलता, मेरे छात्र जीवन में पूरे पाँच वर्षों तक विष घोलता रहा था, उसे भला भूल सकती थी? फिर एक बार सहसा साहस कर मैंने भरी कक्षा में ही उसे बुरी तरह फटकार दिया था। आज अंतिम बार तुम्हें चेतावनी देती हूँ राघवन, ऐसे मेरा पीछा किया तो फिर मेरे इस ब्रह्मास्त्र को देख लो, कहकर मैंने अपनी चप्पल दिखा दी थी। सार्वजनिक सभा में दी गई मेरी वो मुंहफट फटकार पाकर उसी दिन से उसने मेरा पीछा करना छोड़ दिया था और मुझे यूँ उस घिनौने व्यक्ति से मुक्ति मिल गई। इतने वर्षों में वो फिर मुझे आज तक कभी नहीं दिखा, जबकि प्रायः ही इधर उधर जाने पर मेरे सहपाठी मिलते रहते और आज पूरे पैंतीस वर्षों के पश्चात वो अचानक फिर मुझसे टकरा गया। मेरे लिए टकराहट निश्चय ही सुखद नहीं थी, क्योंकि बार बार वो अपने सोने के दांत की भग्न प्राचीर चमकाता मेरे भाई के मुक्के का उल्लेख जो करता रहा था।
एक प्रकार से मैं ही उसके उस दंत के खंडित वैभव के लिए उत्तरदायी थी। उस बार मैं जब पौषोत्सव के मेले से लौट रही थी तो वह न जाने कहाँ से सहसा प्रकट हो मेरे पीछे लग गया। तब तक उसे चप्पल की चेतावनी नहीं मिली थी। जितनी तेज़ी से मैं अपनी चाल बढ़ाती, दुगनी तेज़ी से वो अपनी लंबी लंबी डगे भरता, छाया बन मेरा अनुसरण कर गुनगुनाने लगता। तभी उसने अचानक अपने निर्लज्ज आचरण से मेरा खून खौला दिया। एकदम बढ़ मेरे स्कंध पर हाथ धर जैसे ही उसने ट्वेल्थ नाइट के प्रणय की प्रेरणोन्मत्त पंक्तियाँ दोहराईं, मैंने पलट कर उसे करारा तमाचा जड़ा और तेज़ी से भागी। वो शायद अंधेरे में अपने मित्रों के साथ आगे आगे जा रहे मेरे भाई को नहीं देख पाया था। वो आगे बढ़ा। उधर मेरा भाई मेरी फरियाद सुन उतनी ही उग्रता से पीछे पलटा। साथ में था उसके साथियों का पूरा झुंड। ये तब की बात है जब मित्रों की बहन स्वयं अपनी भी बहन हुआ करती थी। शेक्सपियर की भावभीनी पंक्तियों की आवृत्ति का पुरस्कार राघवन को तत्काल मिल गया। आज उसी घटना का उल्लेख कर वो शायद मुझे इतने वर्षों बाद एकांत में फिर सहमाना चाह रहा था। तुम्हारे भाई के मुक्के ने मेरा दांत तोड़ा था, उसने कहा, तो मैं चुप नहीं रह सकी। भुनभुना कर मैंने कहा, ठीक किया था, तुम्हारी बहन को कोई एकांत में ऐसे घेरता तो क्या तुम उसका दांत नहीं तोड़ते? नहीं मैडम, वो फिर अपनी वही निर्लज्ज हंसी हंसकर कहने लगा, मेरी बहन को कोई कभी नहीं घेर सकता, जानती हैं क्यों? उसकी आंख कांच की है और रंग एकदम मेरा पाया है, उस पर सारे चेहरे पर चेचक के दाग, और अब तो वो फिर खुक खुक कर हंसने लगा। तिरुपति में बाल कटवा कर और भी भयानक लगने लगी है, एकदम हमारी बिरादरी में फिट बैठती है। साठ साल की हो गई है, अभी अभी मिलकर आ रहा हूँ। मैं गया तो चटाई बिछाकर चित्त लेटी थी, लगता था चार कंधों पर गोपालमय कहे जाने को तैयार होकर ही लेटी है। जैसे ही मैंने कहा, क्यों री मुर्गम्मा कैसी है, बस चीख कर फटाक से बेहोश हो गई। तब से अचेत पड़ी है। इसी से फिर उसे देखने जा रहा हूँ। वैसे मैं तुम्हारी भी बराबर खबर रखता था, बड़ी खुशी होती थी सुनकर तुम्हें जीवन में भरपूर सुख मिला, पति सुख, संतान सुख, वैभव, ख्याति, और मुझे। वो फिर अपनी विभत्स हंसी हंसा, केवल दुर्नाम, कुख्याति और अशांति। पहले बैंक में नौकरी की, कुछ साल सुख से कटे, विवाह किया, पत्नी के चेहरे की लुनाई देखकर ही रीझा था। अंतर का चेहरा कितना कुत्सित है मैं देख नहीं पाया। उसकी नित्य नवीन फरमाइशें पूरी करने में कब मेरी निष्ठा का आसन डिग गया मैं जान भी नहीं पाया। इधर बैंक की राशि की तिल तिल की खिसकन मेरी विलासिनी जीवन सहचरी की समृद्धि का भंडार भर रही थी। उधर मुझे पीने की बुरी लत पड़ चुकी थी। निर्जला आसव का घूंट मेरा विवेक एकदम भ्रष्ट कर चुका था। एक ना एक दिन मेरे हाथ की सफाई मेरा काल बन मेरे काले मुंह को और काला कर देगी, ये मैं जानता था। फिर भी उस मायाविनी का सौंदर्य मुझे विवेकहीन बनाता चला गया। तुम्हारे बाद मैंने केवल उसी से प्रेम किया था।
ट्रेन अचानक उन गहन सुरंगों में सरकने लगी थी, जहाँ का अंधकार साहसी से साहसी यात्री चित्त को भी अपने अस्वाभाविक अंधकार से कपकपा देता है। वो सहसा चुप हो गया था। अंधेरे में उसकी वाणी भी एक पल को शायद स्तब्ध हो गई थी। फिर वो उसी छंदमयी गति से चालू हो गया। तुमसे मुझे सदा तिरस्कार ही मिला, केवल लांछन अपमान, पर उससे अनंत प्रेम, अकपट सेवा और कापण्य रहित अनुराग साहचर्य। मैं बीमार पड़ता तो वो रात दिन मेरे सिरहाने बैठी रहती, चिड़चिड़ाने लगता तो वो धरती से सहिष्णु बनी मेरे पैरों में लौटने लगती। मैं क्या जानता था कि वो अभिनयशील नटनी एक भद्दे नाटक का मंचन मात्र कर रही है। ठीक भी तो था, अभिनय तो उसने जीवन घुट्टी में पिया था। वेश्या जननी के स्तनपान में छलना का विष न मिलता तो क्या अमृत का घूंट मिलता? जब होश आया तब तक मैं पूर्ण रूप से छला जा चुका था। एक दिन अचानक नियति स्वयं मुझे नाटक का अंतिम यवनिका पात कराने अधूरे दौरे से घर लौटा लाई। मंच के प्रसाधनहीन, सज्जाहीन नटी नट के असली चेहरे मैंने देख लिए। प्रवंचक था मेरा अभिन्न मित्र अखिलन। जिस अवस्था में मैंने दोनों को देखा उसे देख शायद कोई क्लीवपति ही चुप रह सकता था। मेरा मदालस उन्मत्त चित्त उसी क्षण प्रतिशोध लेने को अधीर हो उठा। मेज पर धरी बोतल से ही मैंने दोनों की एक साथ कपाल क्रिया कर दी। मेरा निशाना बचपन से ही अचूक रहा है। ट्रेन एक के बाद एक पांचवी सुरंग पार कर छठी से गुजर रही थी। टोकरी में धरी अपनी पानी की कांच की बोतल का ध्यान आते ही एक अनजान आशंका ने सहसा मेरा कलेजा जकड़ लिया। क्या इतने वर्षों बाद ये दानव मुझसे अपने विफल प्रेम और टूटे दांत का प्रतिशोध नहीं ले सकता? पर फिर उसने अपनी क्षणिक चुप्पी भंग कर कहा, कहते हैं विपत्ति कभी अकेले नहीं आती। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। मुंह में दबी सिगरेट की ऊर्ध्वमुखी फूंक को धूमरेखा से बिखरा वो हंसा और अंधेरे में उसका सोने का दांत कृष्ण मेघखंड में चमकी बिजली की क्षीण रेखा सा चमकने लगा। नशा उतरा तो मुझे सहसा अपने भयंकर अपराध का बोध हुआ। मेरे पिता वारंगल के प्रसिद्ध महाजन थे। दिन रात लाखों का लेन देन होता था। उनका वैभव मुझे कानून के घेरे से निश्चित ही छुड़ा सकता था। फिर मेरा पक्ष भी इतना दुर्बल नहीं था। दुराचारणी पत्नी को मैंने रंगे हाथों उसके प्रेमी के साथ पकड़ा था। अपराधी मैं नहीं था, अपराधी था पति का आहत पौरुष और उसे अदालत निश्चय ही क्षमा कर सकती थी। किंतु एक तो बचपन से ही मैं विधाता की आंखों का कांटा था, उस पर विशालाक्षी वेश्या की दत्तक पुत्री थी, उससे विवाह कर मैंने बहुत पहले ही पिता को शत्रु बना लिया था। उधर जब जघन्य हत्या का मुकदमा मुझ पर चल रहा था, तभी बैंक की खयानत ने भी मुझे पकड़ लिया।
एक बात और भी मेरे अपराध को जघन्य बना गई थी। विशालाक्षी के पोस्टमार्टम ने एक सत्य और उद्घाटित कर दिया था। वो गर्भवती थी। यद्यपि मुझे पूर्ण विश्वास है उस अजन्मा संतान का जनक मैं नहीं, अखिलन ही था। फिर भी भावी जननी की हत्या साधारण हत्या के दायरे में नहीं आती। उस पर अखिलन की गर्भवती पत्नी ने भी पति की हत्या का समाचार सुनते ही आत्महत्या कर ली। एक साथ तीन हत्याओं के हत्यारे को भला कौन अदालत क्षमा करती? सजा मिली, जानती हो? फांसी। उसकी करुण आंखें दूसरी बार मुझसे टकराईं। जीवन में पहली बार मुझे उस अभागे पर तरस आया। चिंता एक ही थी, वो कहने लगा। सुना था ऐसी मौत मरने वाला उस लोक में भी बड़ी अशांति में भटकता है। गया की प्रेतशिला का पिंडदान भी उसकी आत्मा को शांति नहीं दे पाता। एक लंबी सांस खींचकर वो फिर चुप हो गया। मैं अब तक एक शब्द भी नहीं बोली थी। मैंने देखा उसकी आंखों से पश्चाताप के आंसू बड़ी बड़ी वर्षा की सी बूंदों में टपकते उसके पिचके कपोलों को भिगो रहे थे। एकाएक मेरी सहानुभूतिपूर्ण दृष्टि का आभास पाते ही वो किसी मैत खा रहे बच्चे सा ही सुबकने लगा। मैंने किसी वयस्क पुरुष को ऐसे रोते पहले कभी नहीं देखा था। राघवन, दुखी मत हो। बिना किसी हिचक के मैंने उसकी सिसकियों से कांपते स्कंधों को थपथपा कर कहा तो स्वयं आश्चर्य हुआ। जिसे देखकर ही मैं कभी घृणा से सिहर उठती थी, उसका स्पर्श मैं बिना किसी हिचक के उस दिन कैसे सहन कर सकी? मुझे आज भी कभी सोच सोच कर आश्चर्य होता है। बढ़ती वयस मनुष्य को शायद उत्तरोत्तर सहिष्णु बनाती चली जाती है। सुनो राघवन, तुम्हें याद है ना, हमारी बुधवार की प्रार्थना सभा में आचार्य क्षितिमोहन सेन हमें चार पंक्तियां अवश्य सुनाते थे। तमसो माँ ज्योतिर्गमय, असतो माँ सतगमय, मृतोर माँ अमृतगमय। अंधकार थेके आमादेर आलोते निमे जाओ, असत्य थेके सत्य नए जाओ। तोमार जे दोक्खिन मुख। उसी नाम का स्मरण कर राघवन, तुम्हें फिर परलोक का भय नहीं सताएगा। अपने उस उपदेश की व्यर्थता का आभास तो मुझे बहुत बाद में मिला। उस अभागे को क्या अब परलोक का भय रह गया था? मेरी बात आधी ही सुन वो एकाएक किसी नींद में चलने के अभ्यस्त अर्ध जागृत यात्री सा उठा और बिना कुछ कहे, बिना मेरी ओर देखे, बिना गाड़ी की रुकने की प्रतीक्षा किए उठकर चला गया। एक बार जी में आया, लपक कर चटकनी चढ़ा दूं, ऐसा सुअवसर फिर नहीं जुटेगा। पर फिर सिसकियों से कांपते उन दुर्बल कंधों और काले पिचके कपोलों पर बहती आंसुओं की बड़ी बड़ी बूंदों की स्मृति मुझे दुर्बल बना गई। मेरा वो क्लांत दुखी सहपाठी भले ही खाल से गले दुरदुराए श्वान सा दयनीय अतिथि क्यों न हो, यदि मेरी सहानुभूति की छाया में कुछ क्षण सुस्ता भी ले तो मेरा क्या बिगाड़ लेगा। पर वो नहीं आया। मद्रास से हैदराबाद गई और अनेक पुराने सहपाठी सहपाठिनियों का अता पता ढूंढ फ़ोन पर उन्हें अपने होटल में एकत्रित किया तो अवाक रह गई।
क्रूर काल चक्र क्या किसी को नहीं छोड़ता? कितने बदल गए थे सब, किंतु स्नेह वही था। कितने पुष्प गुच्छ और कितने पुष्पहार, कितनी सुखद स्मृतियों के गड़े मुर्दे खोद खोद कर निकाले गए, कितनी पिकनिकों, कितने उत्सवों की स्मृति फिर सजीव हो उठी। तभी अचानक मुझे सिसकियों से कांपते राघवन के कंधे याद आ गए। तुम लोग जानते हो मुझे ट्रेन में इस बार कौन मिला? कौन? सबने एक साथ पूछा। राघवन। बड़ा तरस आया बेचारे पर। कौन मिला? क्या कहा तुमने? शंकर ने पूछा। राघवन, मैंने कहा। भीमरति छरेछे नाकी, अर्थात पागल हुई हो क्या? उसे तो फांसी हुए ही पंद्रह साल हो गए। मैं ही उसकी डेड बॉडी लेने गया था। उसके पिता मेरे रिश्ते के चाचा लगते थे। उन्होंने जाने से साफ इनकार कर दिया। इसी से अपने बड़े भाई के साथ ही मैं ही बॉडी क्लेम करने गया था और हम दोनों भाइयों ने ही गोदावरी तट पर उसका अंतिम संस्कार किया था। कहीं किसी और की बॉडी क्लेम कर चिता पर तो नहीं धराए? मैंने बड़ी चेष्टा से हंसकर पूछा। उधर मेरा हृत्पिंड बड़ी दुराशा से घड़ी के पेंडुलम सा धड़ धड़ टाले डाल रहा था कि शंकर कह दे, हाँ भाई मुंह नहीं देखा, सील्ड बॉडी थी। नहीं जी, राघवन के चेहरे को पहचानने में भला कोई भूल कर सकता है? एकदम वैसा ही था, केवल गाल कुछ पिचक गए थे और जिस दांत को तुम्हारे भाई ने तोड़ा था उस पर सोना मढ़ा लिया था बेचारे ने, शायद तुम्हारे ही स्मृति चिन्ह को गौरव प्रदान करने। शंकर ने सामान्य रसिकता करने की चेष्टा की, पर उसका परिहास मुझे नहीं गुदगुदा पाया। मुझे तो लगा मेरी ट्रेन एक बार फिर उन सात अंधी सुरंगों से गुजर रही है और मैं राघवन की सिसकियों से कांपते कंधों को थपथपाती हूँ। तोमार जे दोक्खिन मुख, तोमार जे दोक्खिन मुख। अभी आप सुन रहे थे शिवानी जी की लिखी हुई कहानी तोमार जो दोक्खिन मुख। आशा है कहानी आपको पसंद आई होगी। आपको कहानी कैसी लगी अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। कल फिर मिलेंगे। आपका समय मंगलमय हो।